मरकुस रचित सुसमचार इसके नीचे वैथा खोल दिया और जब उसे उध्यर चुके तो उस खाट को जिस पर जोले का मारा हुआ पड़ा था लटका दिया इश्यु ने उनका विश्वास देखकर उस जोले के मारे हुए से कहा हे पुत्र तेरे पाप ख्षमा हुए तब कई एक शास्त्री जो हाँ बैटे थे अपने अपने मन में विचार करने लगे कि यह मनुष क्यों ऐसा कहता है यह तो परमेश्वर की निंदा करता है परमेश्वर को छोड़ और कौन पाप ख्षमा कर सकता है यिश्व ने तुरंत अपनी आत्मा में जान लिया कि वे अपने अपने मन में ऐसा विचार कर रहे है और उनसे कहा तुम अपने अपने मन में हैं विचार क्यों कर रहे हो सहच क्या है क्या जोले के मारे से यह कहना कि तेरे पाप ख्षमा हुए या यह कहना कि उठ अपनी खाट उठाकर चल फिर, परंतु जिस से तुम जान लो कि मनुश के पुत्र को प्रत्वी पर पापशमा करने का भी अधिकार है, उसने उस जोले के मारे हुए से कहा, मैं तुझ से कहता हूँ, उठ अपनी खाट उठाकर अपने घर चला जा, और वह ऐसा कभी नहीं देखा, वह फिर निकल कर जील के किनारे गया, और सारी भीड उसके पास आई, और वह उन्हें उपदेश्ट देने लगा, जाते हुए, उसने हलफई के पुत्र लेवी को चुंगी की चौकी पर बैठे देखा, और उससे कहा, मेरे पीछे हो ले, और वह बैठे, क्योंकि वे बहुत से थे, और उसके पीछे हो लिये थे, और शास्त्रियों और फरीसियों ने यह देखकर, कि वह तो पापियों और चुंगी लेने वालों के साथ भोजन कर रहा है, उसके चेलों से कहा, वह तो चुंगी लेने वालों और पापियों के साथ खाता इशु ने यह सुनकर उनसे कहा, भले चंगों को वैद्ध की आवशक्ता नहीं, परन्तु बीमारों को है, मैं धर्मियों को नहीं, परन्तु पापियों को बुलाने आया हूँ। यहन्ना के चेले और फरीसी उपवास करते थे, सो उन्होंने आकर उससे यह कहा कि यहन्ना के चेले और फरीसियों के चेले क्यों उपवास रखते हैं, परन्तु तेरे चेले उपवास नहीं रखते, इशु ने उनसे कहा, जब तक दूला बरातियों के साथ रहता है, क्या वे सो जब तक दूलहा उनके साथ है, तब तक वे उपवास नहीं कर सकते, परंत वे दिनाएंगे कि दूलहा उनसे अलग किया जाएगा, उस समय वे उपवास करेंगे. कोरे कपड़े का पैबंद पुराने पहिरावन पर कोई नहीं लगाता, नहीं तो वे पैबंद उसमें से कुछ खीच लेगा, अर्थात नया पुराने से और वे और फट जाएगा, नहीं दाकरस को पुरानी मश्कों में कोई नहीं रगता, नहीं तो दाकरस मश्कों को फार द और दाखरस और मश्कें दोनों नश्ठ हो जाएंगी, परन्तु दाख का नया रस नई मश्कों में भरा जाता है। और जब वह और उसके साथ ही भूके हुए, तब उसने क्या किया था? उसने क्यों कर अभियातार महयाजक के समय परमेश्वर के भवन में जागकर भेट की रोटियां खाईं, जिसका खाना याजुकों को छोड़ और किसी को भी उचित नहीं, और अपने साथियों को भी दी? अभी स्वामी है